नमस्कार एवरीवन, आप सभी का Op sirstudypoint में हार्दिक रूप से स्वागत है। आज हम आपके लिए एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं जिसका उल्लेख डायरेक्टली किसी भी सिलेबस में नहीं मिलेगा आपको, चाहे वो कोई भी क्लास हो, नाइन टू ट्वेल्थ क्लास या कोई भी बेसिक क्लासेस हो, डायरेक्टली कहीं आपको इसका उल्लेख नहीं मिलने वाला है। परंतु आप english grammar को यदि गहराई से सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो इस टॉपिक को जाने बिना आप आगे बढ़ ही नहीं सकते। और वो टॉपिक कौन सा है? सेंटेंस का टॉपिक। सेंटेंस कितने टाइप के होते हैं? Kinds of sentence, vaakya ke prakar. अब जैसा कि आप सभी जानते हैं कि grammar को सीखने से पहले उसका बेसिक स्ट्रक्चर समझना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले जो सबसे छोटी इकाई होती है वो होती है लेटर। क्या होती है? लेटर। लेटर का मतलब होता है अक्षर। क्या होता है? अक्षर। ठीक है। अब अक्षर से बनता है वर्ड, अक्षर से बनता है वर्ड यानी कि शब्द। ठीक है। और वर्ड से बनता है सेंटेंस यानी वाक्य। तो कितने प्रकार के वाक्य होते हैं उसके बारे में आज हम जानेंगे। तो वीडियो को लेट्स बिगिन, स्टार्ट करें। सबसे पहला देखिए, सेंटेंस के पांच प्रकार होते हैं। सेंटेंस के पांच प्रकार होते हैं। ठीक है, कौन-कौन से प्रकार हैं आइए जानते हैं। पहला है assertive sentence, जिसे स्टेटमेंट भी कह सकते हैं। declarative sentence, ये पहला प्रकार है। दूसरा interrogative sentence, तीसरा imperative sentence, चौथा optative sentence और पांचवा exclamatory sentence. ये पांच प्रकार होते हैं। टेंस को पढ़ने से पहले या grammar का कोई भी टॉपिक पढ़ने से पहले आपको इन पांचों प्रकारों को भली-भांति समझना है। बहुत हेल्पफुल रहने वाला ये वीडियो, बहुत हेल्प मिलेगी आपको इससे। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल हम समझते हैं assertive sentence क्या होता है। पहले तो इन तीनों नामों को आपको याद रखना है। assertive sentence, assertive sentence को स्टेटमेंट भी कहते हैं और declarative sentence भी कहते हैं। इसको मैं बिल्कुल ही सरल तरीके से समझाऊंगा कि जो पॉजिटिव सेंटेंस और नेगेटिव सेंटेंस होते हैं, पॉजिटिव सेंटेंस और नेगेटिव सेंटेंस दोनों assertive sentence में शामिल होते हैं। मतलब साधारण कथन वाले वाक्य, ऐसा वाक्य जिसमें सामान्य बात कही जाए, साधारण तरीके से बात को कहा जाए, जिसमें कोई आश्चर्य नहीं है या जिसमें कोई प्रश्न पूछने का भाव नहीं है या जिसमें कोई रिक्वेस्ट नहीं है, सिंपल बात कहनी है। जैसे I go to school, I go to school, मैं स्कूल जाता हूं। ये एक सामान्य कथन है और सामान्य कथन है इसलिए ये assertive sentence है। स्टेटमेंट भी बोल सकते हैं इसे, या इसे declarative sentence भी बोल सकते हैं। या फिर कोई मैं बात कहूं कि आई डोंट लाइक टी, मैं चाय पसंद नहीं करता हूं, आई डोंट लाइक टी। अब इसमें भी सामान्य कथन है, भले ही नेगेटिव है लेकिन सामान्य कथन है, तो ये भी assertive sentence के अंतर्गत गिना जाएगा। तो सामान्य सी बात यह है कि assertive sentence या डिक्लेरेटिव या स्टेटमेंट के अंदर वो वाक्य शामिल होते हैं जिन्हें सामान्यतः हम पॉजिटिव सेंटेंस कहते हैं या नेगेटिव सेंटेंस कहते हैं। तो पॉजिटिव सेंटेंस और नेगेटिव सेंटेंस दोनों assertive sentence के अंदर शामिल होते हैं। इस बात को हमें अच्छे से याद रखना है। सेकंड काइंड, दूसरा प्रकार है interrogative sentence. interrogative sentence का मतलब होता है प्रश्नवाचक वाक्य। कैसे वाक्य? प्रश्नवाचक। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ऐसे वाक्य जिसमें कोई ना कोई बात पूछी जाए, कुछ ना कुछ पूछा जाए, वो होते हैं interrogative sentence. और interrogative sentence दो तरह के होते हैं, एक यस या नो टाइप के इंट्रोगेटिव, जिनमें हम किसी से पूछे, कोई सवाल पूछे जिसका आंसर सुनने वाला हमको हाँ या ना में दे, जिसका उत्तर हाँ या ना में देने से काम बन जाए, उनको कहा जाता है यस नो टाइप इंट्रोगेटिव। और ऐसे सवाल जिसमें हाँ ना का उत्तर देने से काम न चले बल्कि कोई स्पेशल आंसर देना पड़े, उन्हें कहते हैं डब्ल्यू एच टाइप इंट्रोगेटिव। ठीक है, तो इंट्रोगेटिव मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। तीसरा प्रकार देखते हैं imperative sentence. Imperative sentence, अब imperative sentence क्या होते हैं? देखिए, जिस सेंटेंस के अंदर रिक्वेस्ट का भाव हो, रिक्वेस्ट का भाव हो, ऑर्डर का भाव हो, एडवाइस हो, ठीक है, जहां रिक्वेस्ट हो, विनती हो, please give me a pen, ये किस प्रकार का वाक्य है? क्योंकि इसमें रिक्वेस्ट है इसलिए ये imperative sentence है। ठीक है, इसी प्रकार के गो देयर, वहां जाओ, bring me a glass of water, मेरे लिए पानी का गिलास लाओ, जहां ऑर्डर का भाव है तो imperative sentence है। किसी को सलाह दे, यू शुड टेक रेस्ट, तुम्हें रेस्ट करना चाहिए, एडवाइस है तो वहां पर भी imperative sentence होता है। इसके अलावा किसी को मना किया जाए, प्रोहिबिशन का भाव हो, मनाही की जाए, डोंट प्ले देयर, वहां मत खेलो, तो ऐसे वाक्यों में imperative sentence होता है। मतलब imperative sentence के अंतर्गत कौन से वाक्य आएंगे जिसमें रिक्वेस्ट का भाव हो, ऑर्डर का भाव हो, एडवाइस का भाव हो या प्रोहिबिशन हो, यानी मनाही हो। आई थिंक क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं, चौथा प्रकार optative sentence. अब optative sentence क्या होते हैं? देखिए, किसी को जब हम कोई विश करते हैं, कोई शुभ कामना प्रेषित करते हैं, जैसे कहते हैं wish you a happy birthday, किसी को हम विश कर रहे हैं। देखिए क्या, जहां पर हम किसी को विश कर रहे हैं, ऐसा वाक्य जिसमें विश शामिल हो, शुभ कामनाएं शामिल हो। इसके अलावा किसी को हम ब्लेसिंग देते हैं कि मे यू लिव लॉन्ग, तुम लंबी उम्र जियो, ठीक है, मे गॉड ब्लेस यू, भगवान तुम्हारा भला करे। जहां हम दुआएं देते हैं, ब्लेसिंग्स देते हैं, ऐसे वाक्य भी optative sentence में आते हैं। इसके अलावा किसी को कर्स देते हैं, यानी कि बद्दुआ देते हैं, ठीक है, गो टू हेल, बाहर में जाओ, तो इस टाइप के जो वाक्य है वो भी optative sentence में शामिल होते हैं। तो optative sentence में कौन-कौन से वाक्य शामिल होंगे? जिसमें विश हो, जिसमें ब्लेसिंग हो, जिसमें कर्स हो, ठीक है, तो वो optative sentence होते हैं। उसके अलावा last and final type exclamatory sentence. देखिए एक्सक्लेमेशन, exclamatory शब्द का निर्माण हुआ है एक्सक्लेमेशन से, यानी विस्मयादिबोधक, जहां पर आपके हृदय में जो भाव है वो अनायास प्रकट हो जाए और एक ऐसा शब्द बाहर निकले जो आपके भावों को एक्सप्रेस करता हो, वहां पर exclamatory sentence होता है। जैसे आपके अंदर का आश्चर्य से आश्चर्यचकित होकर जब कोई आप बात बोलते हैं, जैसे सुंदर फूल देखा तो आपने कहा what a beautiful flower, what a beautiful flower, कितना सुंदर फूल है। तो वो जो एक अनायास आपको आपके मुंह से निकला वो आपके आश्चर्य को प्रकट कर रहा है, और आश्चर्य को प्रकट कर रहा है तो वो exclamatory sentence है। इसी प्रकार जो मन के भावों को प्रकट करे, ऐसे वाक्य जो मन के भावों को प्रकट करे, आश्चर्य को प्रकट करे, खुशी को प्रकट करे, दुख को प्रकट करे, घृणा को प्रकट करे, तो ऐसे जो मन के भावों को प्रकट करे ऐसे वाक्य exclamatory sentence बोले जाते हैं। तो इस प्रकार से काइंड ऑफ सेंटेंस के अंतर्गत पांच प्रकार के वाक्य होते हैं। First of all assertive statement या declarative sentens, जिसमें पॉजिटिव सेंटेंस और नेगेटिव सेंटेंस शामिल होते हैं। इंट्रोगेटिव प्रश्नवाचक वाक्य होते हैं। imperative sentence जिसमें रिक्वेस्ट, ऑर्डर या एडवाइस शामिल होती है या प्रोहिबिशन शामिल होता है। इसके अलावा optative sentence जिसमें विश है, ब्लेसिंग्स है, कर्स है, और जो exclamatory sentence है जिसके अंतर्गत हम मन के भावों को प्रकट करते हैं। तो ये वाक्य के मुख्यतः पांच प्रकार है। इन प्रकारों के अर्थ को अच्छे से आपको समझना है ताकि आप जो आगे grammar का जो पोर्शन है उसको भली भांति आप समझ पाएंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, और इसी तरह के एजुकेशनल और मोटिवेशनल वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।